सभी लोगों को मेरा नमस्कार। मैं आज नए साल के शुभ अवसर पर मैं पूरे प्रदेशवासियों को पहले तो नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ देता हूँ। आप आगे जाके काफ़ी उन्नत करें और अपना नाम, माँ बापों का नाम रोशन करने की कोशिश करें। तो आज मुझे लाइव आने का मौका भी लगा, क्योंकि इतना इमरजेंसी हो गया है लाइव आने का। पूरे प्रदेश में, पूरे प्रदेश में आज ऐसी स्थिति हो गई है भाजपा सरकार की इन नीतियों को देख के। दोस्तों, आज पूरे भारत में देखा होगा आपने, महँगाई की मार है, बेरोज, बेरोजगारी की मार है। हमारे युवा साथी ऐसे सड़कों पे घूमे हुए हैं। जिन युवाओं ने पढ़ाई लिखाई की वह आज ड्राइवर बने हुए हैं। उन्हों, उनको भी ड्राइवर करने नहीं दे रही है सरकार। देखो कितनी शर्मनाक बात है, सोचने वाली बात है। आपने देखा होगा पढ़ाई लिखाई लोगों के लोगों के लड़कों ने गाड़ी ली है, अपना गुजारा कर रहे हैं, अपना घर कैसे पाल रहे हैं वही जानते हैं। आज इन नीतियों को देख के अमित शाह ने संसद में ये आवाज़ भी उठाई है, कोई भी गाड़ी ठुकेगी तो पाँच लाख रुपए जुर्माना पड़ेगा। अरे यार भाई, वो अपने पेट तो पालें, कैसी सरकार निकली है, लोग अपना पेट ही नहीं पाल पा रहे हैं और तुम उनसे पाँच लाख का और दस लाख, दस साल की सज़ा। ये बहुत न्याय है, ये गलत का संघर्ष है। डबल इंजन की सरकार है। आज इस प्रदेश में ऐसी स्थितियाँ हो गई है, डबल इंजन की सरकार ने पूरा भारत बेच दिया है। देखा होगा लोग, सभी लोगों ने। बेरोजगारी पे देखो आज क्या मार पड़ी हुई है। मैं केंद्र की सरकार से भी यही निवेदन करता हूँ, पूरे भारत में आज तुमने ऐसा कोहराम मचाया हुआ है, ये शर्मनाक बात है। आपने देखा होगा उनके लिए कानून नहीं है। चंपावत में जहाँ से हमारे माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चुनाव लड़ा था, वहाँ से किसी भाजपा के मंडल अध्यक्ष जी ने किसी लड़की पे, किसी की बेटी पे, किसी की बहन पे बलात्कार करने की कोशिश की, तो उनके लिए कानून कहाँ गया? मैं ये सवाल उठाना चाहता हूँ, उनकी, उनके लिए कानून कहाँ है? ये कानून उनके लिए भी लागू होना चाहिए। अगर ये कानून अगर लागू होता है तो हम उस कानून के, उस कानून को लाने के लिए भी तैयार हैं।
जिन्होंने हमारी माँ बहनों को नहीं समझा, सब भाजपा के नेताओं ने बलात्कार में फंसे हुए हैं। अंकिता हत्याकांड में अभी तक उसको न्याय नहीं मिल पाया है। कौन इसका जिम्मेदार रहेगा? और नेताओं को बैठा के छोड़ दिया जनताओं ने। आज तुम अपने लोगों, अपने पार्टी के खींच कर रहे हैं कहीं भी, ये बीजेपी हो कांग्रेस हो, क्योंकि पूरे प्रदेश में सभी लोगों को परेशानी हो रही है, कोई गाड़ी खड़ी नहीं कर, कर पा रहा। आप देख देख रहे होंगे, आप किसी भी शहर में जाओ, पार्किंग की वैसी व्यवस्था नहीं है। पहाड़ में देखो, चालन करने के लिए इंटरसेप्टर पहुंच जाता है, गाड़ी कहाँ करेगा आदमी खड़ी, ना पार्किंग है ना कुछ है। रोड ही पे तो गाड़ी चलेगी, हवाई में तो चल नहीं पाएगी गाड़ियाँ। आज उस चीज़ की भी ऐसी स्थिति हो गई, सरकार ने उस चीज़ का भी कभी विरोध नहीं किया। आज पूरे प्रदेश में लड़ाइयाँ चल रही है, कहाँ से बेचारा अपना गुजारा करेगा। मैं यही चाहता हूँ केंद्र सरकार से कि आप जल्द इस पर निर्णय लें और जल्द ही हमारे वाहन चालकों भाई के साथ ऐसा अनर्थ ना करें, क्योंकि आपको पता है बेरोज़गारी तो बढ़ी बढ़ी और उन्होंने अपना रोज़गार तो खोला हुआ है, अपनी गाड़ियाँ ली, कहाँ कहाँ से तो उन्होंने गाड़ियाँ खरीद के लाए। आज आपने ऐसी स्थितियों को बना दिए उनको सामने कि वो आज गाड़ी भी नहीं चला पाए पाएंगे, वो चला ही नहीं सकते गाड़ी। कई लोगों ने तो डीएल भी तोड़ दिया अपना। मैं यही चाहता हूँ राज्य सरकार से भी आप तत्काल माननीय नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री जी से भी बात करें और जल्द तत्काल इस काम को होना है। अगर नहीं होगा तो हम पूरी प्रदेश की जनता सड़कों पे उतरेगी या कुछ भी करना हमको जेल ही जाना पड़े, पर हम इस चीज़ में लड़ेंगे और हम युवा साथी आप लोगों के विरुद्ध खड़े रहेंगे। हम चाहते हैं कि हमारे भाई लोगों को आप नेता को इसलिए बैठाया जाता है क्योंकि हमारे युवाओं के लिए मजबूती हो आगे। और आज तुम लोगों के लिए युवाओं ने इतना संघर्ष किया है, आज उन नेताओं को, आज उन लड़कों को कोई पूछने के लिए तैयार नहीं है। मैं माननीय पुष्कर सिंह धामी हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, उनसे भी आग्रह करूंगा आप तत्काल इसमें फैसला करें और आप हमारे गृह मंत्री से जी से भी बात करें इसमें, और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को से, ताकि ये संघर्ष, ये शब्द वहाँ तक पहुँचने पहुँचाने का कष्ट करें, क्योंकि बहुत दुख की घड़ी झेल ली है, बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो अगर तुम्हें अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। हम चाहते हैं कि हमारी युवा एक कर्मठ एकता को लेके आगे लड़ाई लड़ेंगे और जो हमारी बहनों के साथ अत्याचार हो रहा है उन पर अभी तक भाजपा के लोगों ने, अब भाजपा की सरकार के द्वारा अभी तक कोई कानून नहीं बनाया गया है। उनके लिए भी कानून तैयार करो ना। हम मानते हैं कि ये कानून भी होगा, हम उस कानून के लिए लड़ने के लिए तैयार हैं। और अभी तक वो कानून बना ही नहीं, लोग जेल पड़े हुए हैं, अभी तक कोई मामला हुआ ही नहीं। लोग लोगों के माँ आज अंकिता भंडारी जी बहन माँ बाप अभी तक पछता रहे हैं, अभी तक उनकी बेटी को न्याय नहीं मिल पाया है। परसों चंपावत में ऐसे ही केस होने के कारण अभी तक वो ऐसा केस ही नहीं बन पाया ढंग का। उनको कोई फांसी नहीं है, कुछ नहीं है, बस बेरोजगार आदमी को तो मारना है, कहाँ से मारा जाए। तो मैं माननीय नरेंद्र मोदी जी से, हमारे प्रधानमंत्री जी से आग्रह करूँगा कि आप जल्द इस पर निर्णय लें। मैं पूरे प्रदेश की ओर से भी बोल रहा हूँ कि आप तत्काल इसमें अपना योगदान दें। इसीलिए आपके साथ युवा साथी खड़े रहेंगे, ऐसे में कौन रहेगा खड़ा। हम तो संघर्ष करते हैं आप लोगों के साथ, और आप लोग ऐसे अगर ऐसे नीतियों नीतियों से वार करेंगे तो ये गलत बात है। ठीक है भाई लोगों, अगर मेरी वीडियो सही लगे तो शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, धन्यवाद, नमस्कार।